ब्लू वेल गेम अब मौत का खेल बनता जा रहा है एक के बाद एक मामले सामने आ रहे हैं लेकिन इसके बारे में एक राज आप नहीं जानते होंगे आगे पर ये कस समय और कस तरह से बनाता है आपको शकार ये है एक उनलाइन गेम है जो रूस में 2013 में बनाया गया था अब तक रूस में ही इस मौत का खेल से करीब 130 मौते हो चुकी है गेम एफरिन 57 नाम के डेप ग्रूप से इसे सोशल साइट्स पर जोड़ा गया है इसमें प्लेयर को बहुत सारे टास्क दिये जाते हैं इसमें प्लेयर को 50 टास्क पार करने होते हैं और आखरी टास्क में सुसाइट करना पड़ता है इसके बाद ही आप गेम को समाप्त कर सकते हैं ब्लू वेल गेम को रूस के साइकोलोजी के स्टुडेंट फिलिप बुदेकिर ने बनाया था अब तक इस गेम से रूस, चीन, साउधी आरब, ब्राजील, अर्जेंटीना, बल्गेरिया, चिली, एकली और भारत समें कई देश प्रभावेत हो चुके हैं ब्लू वेल गेम ऐसे बनाता है शिकार एक, गेम पूरी तरह से प्लेयर और एड्मिन की रिलेशन्शिप पर आधारित है दो, गेम के टास्क सुबह 4 बच के 20 मिनट बजे से शुरू होते हैं तीन, टास्क पूरे होने के सपूत के तौर पर वीडियो और फोटो एड्मिन को भेजना होता है चार, गेम में राट को डरावने वीडियो और गाने सुनने के टास्क दिये जाते हैं पांच, इसमें 11 सेकंड 19 साल के युवाओं को शिकार बनाया जाता है छे, गेम से प्लेयर का ब्रेन वाश कर उसे बहकाया जाता है साथ, गेम को छोड़ने पर आपको नेते कुख पीडन आपकी सूचना सारवजनिक करने की धमकी दी जाती है आठ, एक बार गेम डाउनलोड करने पर यह प्लेयर के फोट को हिट कर उसकी सारी व्यक्ति गजजानकारियां प्राप्त कर लेता है जिससे उन्हें बाद में धमकियां दी जाती है नौ, इसमें कोहनी पर ब्लेट से वेल का निशान बनाना खुद को नुकसान पहुँचाने के टास्क मसलनस काटने, जानवरों को मारने, हाथ पर ब्लेट से नाम लिखने, कार के सामने कूदने, छट से खूद कर खुद कुशी करने के लिए कहा जाता है ब्लू वेल चैलेंज पर सरकार सक्त अब तक मुंबई में 14 साल के एक बच्चे के साथवी मन्जिल से खूद कर जान देने का मामला सामने आया है इसके अलावा संदिक्त रूप से केरल में 16 साल के बच्चे और इंदोर, बंगाल के बाद अब देहरादून के दो स्कूलों में इस तरह के मामले सामने आये है और ये उम्र के लोगों से 4 गुना अधिग होती है लिहाजा आपसे अनुरोध है कि इस गेम के नाम से मौझूद किसी भी इंटरनेट लिंक अथवा इसी तरह के दूसरे गेम को तदकाल अपने प्लेटफॉर्म से हटाना सनिश्चित करें निर्देश को केंद्र सरकार ने दिगच्टेक कमपनियों बेहत गंभी दासे लेने की चेताव भी दी है इसके अलावा महिला एवन बाल विकास्ट मंत्री ने लोगों से अपने बच्चों पर नजर रखने की अपील की है